दोस्तों नमस्कार, दोस्तों बोल बरेली में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं बरेली के राधा कृष्ण मंदिर के बारे में। जी हाँ, सबसे पहले तो अगर आप बोल बरेली चैनल पर नए आए हैं तो कृपया सब्सक्राइब का बटन दबाएं और मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। बेल आइकन को प्रेस करें जिससे नए आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास टाइम टू टाइम पहुँचती रहे। दोस्तों हिंदू धर्म में मंदिरों की एक स्पेशल स्थान है। इसी कड़ी में आज हम बरेली के जिस मंदिर में आपको लेकर चल रहे हैं उसका नाम है राधा कृष्ण मंदिर। जी हाँ, राधा कृष्ण का ये मंदिर बरेली में फतेहगंज पश्चिमी पे एन एच ट्वेंटी फोर पर स्थित है। एन एच ट्वेंटी फोर पर जब बरेली से आप दिल्ली की तरफ जाएंगे तो फतेहगंज पश्चिमी पर जब आप पहुंचेंगे तो ऑन रोड आपको ये मंदिर दिखाई दे जाएगा। बहुत ही विस्तृत जगह में फैला हुआ ये मंदिर है। आप वीडियो में देख भी रहे होंगे कि बिल्कुल हाईवे के किनारे मंदिर स्थित है और आपको चारों तरफ गायों की मूर्तियां दिखाई दे रही होंगी जो कि एक नंदनवन का कल्पना को पूर्ण परिपूर्ण करती हैं। इस मंदिर में राधा कृष्ण की मूर्ति मेन रूप से आपको दिखाई देगी। साथ ही साथ आपको कृष्ण के अनेक रूपों के दर्शन आपको दिखाए जाएंगे, जिसमें आपको बाल रूप का दर्शन दिखाया जाएगा, गीता के ज्ञान का दर्शन दिखाया जाएगा। राधा कृष्ण की मूर्ति है, कारागार में किस तरीके से प्रकट हुए थे श्री कृष्ण, कंसवध, महारास, माखन चोर, गोवर्धन, सुदामा चरित्र, तो कृष्ण के जो डिफरेंट डिफरेंट रूप हैं उस सभी रूपों का वर्णन इस मंदिर में किया गया है। बहुत ही सुंदर सजावट के साथ ये मंदिर दिखाई दे रहा है। काफ़ी शांति और सफाई यहाँ पे है। इस मंदिर का निर्माण उन्नीस सौ बासठ में सेठ किलाचंद ने कला कराया था। सेठ किलाचंद जिन्होंने बरेली में रबड़ फैक्ट्री की स्थापना की थी, तुलसीदास किलाचंद जी ने, उन्हीं ने उन्नीस सौ बासठ में इस मंदिर का निर्माण भी कराया था। और इस मंदिर के में लाल पत्थर और सफ़ेद पत्थर का यूज़ हुआ गया है। साथ ही साथ कृष्ण, हनुमान, गणेश, सभी मंदिरों, सभी भगवानों की मूर्तियाँ इस मंदिर में विराजमान हैं। अभी आप देख रहे होंगे कि गेट मेन बंद है जिसमें भगवान राधा कृष्ण की मूर्ति है। इस वजह से मेन पुजारी जी से आपकी बात मैं नहीं करवा पा रहा हूँ, लेकिन फिर भी लोगों से मैंने जो पूछा है और जो मैं खुद देख रहा हूँ उसके बेसिस पर ये वीडियो में मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पहुँचने के लिए आप बरेली से जब फतेहगंज पश्चिमी के लिए आएंगे तो जीरो पॉइंट जैसे ही आ जाता है, उसके थोड़ा सा आगे बढ़ने पे ही नई दिल्ली हाईवे स्थित मेन रोड के किनारे ही ये राधा कृष्ण का मंदिर है। चारों तरफ आप हरियाली का घास का मैदान देख ही रहे होंगे किस तरीके से काफ़ी विस्तृत जगह में फैला हुआ है। और इस रोड के उस पार रबड़ फैक्ट्री है, रबड़ फैक्ट्री जो कि बंद हो चुकी है उन्नीस सौ निन्यानवे में। साथ ही साथ रबड़ फैक्ट्री का जब निर्माण हुआ था उसके साथ ही साथ ये मंदिर का निर्माण भी हुआ था। तो इस मंदिर का निर्माण उन्नीस सौ बासठ में सेठ किलाचंद जी ने किया गया था। और कृष्ण के अनेक रूपों को आप इस मंदिर में देख रहे होंगे, खासकर गोवर्धन पर्वत को उठाने वाला उनका रूप, साथ ही साथ भक्त सुदामा की कहानी का वर्णन एक चित्र के माध्यम से, कारागार में किस तरीके से उन्होंने दर्शन दिए थे वासुदेव और देवकी को, उसका वर्णन, महारास का वर्णन, माखन चोर का वर्णन और साथ ही साथ अनेकों बाल गीता, बाल कृष्ण की अनेक अनेक कहानियों के साथ साथ गीता का महाज्ञान देते श्री कृष्ण का वर्णन इस मंदिर में दिखाया गया है। राधा कृष्ण का ये मंदिर अपने आप में एक अलौकिक मंदिर है। इतनी बड़ी जगह में बरेली में और इतनी सफाई के साथ बहुत कम मंदिर उपस्थित हैं। तो अगर आप इस मंदिर में पहुंचना चाहें तो पहुंचने के जगह मैं आपको बता ही चुका हूं कि कैसे आपको यहां पहुंचना है। इस मंदिर के वीडियो में आप देख रहे होंगे कि चारों तरफ कितनी शांति है, भीड़ का नाम मात्र भी निशान नहीं है। और चारों तरफ मंदिर की जो सबसे खास बात मुझे लगी कि गायों का जो इन्होंने स्ट्रक्चर बनाया है, बाहर मूर्तियाँ गाय चरती हुई दिखाई देती हैं, जैसे नंदन वन का एक एहसास होता है कि श्री कृष्ण जी अपनी गायों को कितना प्रेम करते थे, उन्हें गोवर्धन पर्वत पर चराने ले जाते थे, उसका वर्णन यहाँ दिखाया गया है। और राधा कृष्ण की अनुपम मूर्तियाँ यहाँ पे विराजमान हैं, जो कि अभी मंदिर बंद होने के कारण नहीं दिख पा रही हैं, लेकिन फिर भी आप महसूस कर सकते हैं कि किस तरीके से राधा कृष्ण के मंदिर को यहाँ बनाया गया है। लाल पत्थर से और सफ़ेद संगमरमर पत्थर का यूज़ करा गया है। दोस्तों, बरेली के बहुत सारी जगह के बारे में आपको बताता रहता हूँ, आगे भी मैं आपको बहुत सारी जगह के बारे में बताता रहूँगा। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, कृपया मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें वीडियो को, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करवाएँ। बने रहिए मेरे साथ बोल बरेली में। जय हिंद।